हेलो, वेलकम बेग टू रूपा नरेश फैमिली ब्लोग और आप सब कैसे हो आई होप कि आप लोग सब अच्छे होंगे और सबसे पहरे तो मैं आप लोगों को थैंक्यू बोलूंगी जिन्हों ने मुझे इतना सपोर्ट किया, लाइक किया, सिस्क्राइब किया तो इसी तरह आप मुझे सपोर्ट करते रहें, जूँकि बिना सपोर्ट कोई भी आगे नहीं बढ़ सकता है, मैं भी नहीं आगे बढ़ सकती हूँ, तो आपके सपोर्ट के हमेशा मुझे जरूरत रहेगी, और जो सपोर्ट के उसके लिए फिर से एक तहए दिल से स्वागा, आपका थैंक्यू बोलती हूँ, और आज मैं आप लोग के लिए लाई हूँ, मैं बताने वाली हूँ, कि छोटे बच्चो को आप क्या खाना दे, शुरुवात के दिनों में, जब बच्चे छे महने के लाते हैं, तो जब पहला हार दिया जाता है, तो बच्चो को क्या खिल बच्चिता है, इस बारे में आपसे अपना एक्सपिरियंस सेयर करना चाहते ह barrelू हूँ और ऐसे महने शब्लाखोव मत्ले ना देता है, जिए बहुत ना दे रहे हूँmost को Ceciliny Wव, वहां जुए बता दिए हूँ, कि चोटे बच्चों को गिए ना दिया जाताए। तो बहुत लोगों ने बहुत तरी चीजे बताई कि ऐसे बचों को खिलाओ, इस तरह खिलाओ, तो मैं उसी तरह खिलाती पिलाती थी, तो मैं सोची कि आप लोग से अपना एक्सपिरेंस से सेयर कर दो, ताकि आप लोगो जीने जरूरत हो, उसे मदद मिल सकें, इसे सब में हेल्फ मिल सकें जब चोटा बच्चा सबसे पहला हार खाता है तो आप उसे लिक्वीड फोम में देजिए, जैसे की फूट्स का जूस देजिए, या फिर दालों का पानी देजिए, दालों का पानी दाल बनाती है, उसमें कम नमक डाल का बना, अब बच्चे को देए, और बाद में आपको आ अपने चोगा के समय थोड़ा नमक डाल ले अपने लिए, फिर उसको आप कोई भी फूट्स का जूस दे सकती है और या फिर दल्या दे सकती है बच्चों को दल्या बनाने के लिए अप मूं डाल ले ले, उसे पूकर में डाल दे आ सारी सबचिया जैसे बीन्स, गाजर, आ मैस कर दे जाता है उसे मैस कर दे या फिर फूड़ा असा आप इसमे पूरा ही पक जाता है लेकिन फिर भी आपको लगे थोड़ा होगा है तो आप मिक्सिम पीज़ने और उसे बच्चों को खिलाए बच्चे बच्चे पी तीरे दीर उनकी आदत बन जाएगी फिर आप बुष्ट में हल्दी नमग और साबजी जैसे बीनस, गाजर, मतर या फिर भूबी जो सब्जी आपके पास अपलेबल हो आप डाल सकती है और फिर बनने के बाद उसे मैस करका उसे दे सकती है फिर पोगया सियो का हल्वा जैसे आप सेयो को बॉil कर लीजे उसे बॉil करने क लीजे सब्टेके बाद आप मैस कर दीजिए और फिर अपिर एक कडाई में घी डाल कर गी बस थोड़ा सा घी डाल कर ना हम सरुब तो नासा show कर hmpy रूबी जादा घी झिर भी बाल पर नतवर दे맛ना हो गी नंगी ब्हाई दी ब्यूद्ट sì ऋब तperson बूर्थ реш गीर mar Sequish लिक्विड फोम में भी देज सकती है और इसे आप इस्टोर करका भी रख सकती है जिसका धकन हो असे जार में आप फ्रीज में रख दीजिए इस्टोर करका जब आपको देना हो तो आप थोड़े दिर पहले निकाल दीजिए अजब नॉर्मल हो जाए रूम टमपरेचर इतन केल को मैस करका दे सकती है इनारियल पानीती दे सकती है इस Swah Cash ब encountered देम सकती है और सबसे अच्छा है कि और हम सबसे है यह जो पोदीना जाएता है आप अप उसे सकते हैं उसे बनाने अकिए लिए जाद को मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है आप उसे ज़िक पहने ड़कर अपैहो थे नमां अपसारा अपुछ ड्ऱाराता है फिर है कि आप सूजी को भूनकर कड़ाइ ने रख़ा है और उसे जार में बंद करको लूँकर घीर की जरूरत नहीं है तो आप उसे घूजी को भूनकर रख़ा है। जब बच्चों को देना हो तो आप थोड़ा सा उसमें दूद्ध डालकर और थोड़ा चीनी डालकर खीर की तरह बनाकर आप दे सकती हो और ऐसे ही गाजर को कदुकस कर लो उसमें दूद्ध चीनी डालकर उसका भी खीर बनाकर थोड़ा सा मैस कर देना हुगा और वह आप गजार को भूल को तो system करें, जैसे में बसेट Anda के वाहते हैं, ज्यासा स्थ решation को फेसे, बच्चो भल रेटोर में, कमाइब पजाना में बच्चों को मरता. तिघने, अजवाइन-नमग-जप्याश्टा, लिटभा, पटला, लगार्टे, नवा नमग-घ्याश्टा, बस छोटे दुख्या टुकड़ा करने हाप अच्छों से ृच्छे लेगेत है। तोने मिल्कों दूद में ख़नके मिल्क अगलाया। यह सारे चीज जो आप बच्छों को शुरुआत के दिनों में दे सकती है। मैंने बताया होगा कि जो थोड़ा साथार मैने के बच्चों को आप दे सकती वाकिछे मैने के बच्चे के लिए है तो यह सारे चीज है जो आप बच्चों को खिला सकती है और आज के लिए बस इतना ही कल फीर मैं आप लोगों से नए वीडियो के साथ मेलूंगी तब तक के झाल ये, बाई!